हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ITI and CITS welder channel में। दोस्तों आज जो आप ये देख रहे हैं फिगर, दोस्तों आज हम ये बनाना नहीं सीखेंगे दोस्तों, इसके बारे में हम लिखना सीखेंगे, ठीक है। तो कैसे लिखते हैं दोस्तों, आपके जो ITI CITS या आप डिप्लोमा वगैरह कर रहे हैं तो दोस्तों आपके पास जो प्रैक्टिकल आती है तो वहाँ पे दोस्तों आपको ये वाला जो फिगर है इस वाले पेज पे बनाना पड़ता है और दोस्तों इसके बारे में यहाँ पे लिखना पड़ता है, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपने बनाना नहीं सीखा तो जो लिंक है मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, वहाँ पे आप जाकर चेक कर सकते हैं, ठीक है, और आप इसको बनाना सीख सकते हैं। दोस्तों आज हम जानेंगे इसको लिखना, तो कैसे लिखते हैं चलिए दोस्तों जान लेते हैं। दोस्तों हमारे इस चैनल पे आपको welder trade related job theory practical question answer सारी चीज़ प्रोवाइड की जाती है, तो आपने सब नहीं देखा तो वीडियो की प्लेलिस्ट चेक कर लीजिएगा, वहाँ पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, ठीक है दोस्तों। तो प्रचार बहुत हो गया, आप चलिए अब मैं बता देता हूँ आपको इसके बारे में। तो सबसे पहले आपको दोस्तों जो एक्सपेरिमेंट नंबर है, आपको जो टीचर जैसे कि जो पेज आपका चल रहा है तो वहाँ पे आप लिख सकते हैं, डेट मेंशन कर सकते हैं जो भी आपका डेट है और पेज नंबर है। दोस्तों ये बेसिक है तो आप लिख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों जो आपने बनाया है, जैसे कि कोई भी जोड़ आपने बनाया है तो वहाँ पे लिख सकते हैं, कोई भी जॉइंट बनाया है। तो हम दोस्तों बात करेंगे आज butt joint के बारे में, तो एम आप लिख देंगे, ठीक है। उसके बाद आपको लिखना है to make a square butt joint. दोस्तों जो ये आप फिगर देखा है आपने, ये वाला, ये स्क्वायर butt joint है। स्क्वायर क्या होता है, ये दोस्तों स्क्वायर में है, इसमें अगर वी बना होता है तो we group butt joint होता है या we butt joint होता है, ठीक है। तो स्क्वायर के बारे में हम जान रहे हैं आज, ठीक है। तो आपको लिख लेना है एम जो भी है, to make a square butt joint using the given M S pieces by arc welding, ठीक है दोस्तों। आगे लिखना है आपको टूल्स एंड इक्विपमेंट्स, जो भी आपने टूल्स यूज़ किए हैं। तो आर्क वेल्डिंग मशीन जो हम यूज़ करेंगे, M S electrode, electrode holder और बेंच वाइज, बेंच वाइज दोस्तों, और steel rule, wire brush, chipping hammer, goggles, gloves, flat file, tongs, scriber ETC, ठीक है दोस्तों। ये आप इनमें से अगर आपको कोई एक दो भूल भी जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो दोस्तों आपको ये लिखना होगा, ठीक है, टूल्स एंड इक्विपमेंट्स। ये दोस्तों हमारी हेडिंग है, आपको हेडिंग बनानी ज़रूरी है, ठीक है। आगे दोस्तों देख लेते हैं रॉ मटेरियल क्या क्या चाहिए आपको। तो टू माइल्ड स्टील पीस होगा आपके पास। ये जो हमारा ये ये है, हमारा दो पीस हैं, जैसे कि मैं आपको बता दूं, ये हमारा वन पीस और ये हमारा टू पीस, तो ये हमारा दो वर्क पीस है, तो जो हमने यहाँ पे लिख रखे हैं, ठीक है। तो जो हमारा वर्क पीस है तो ये आपका है two mild steel piece by जो भी आपका है यहाँ पे साइज, यहाँ पे हंड्रेड फिफ्टी कर लीजिए या जो भी आपकी इच्छा है आप यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे मैं फिफ्टी कर देता हूँ, ठीक है, हंड्रेड फिफ्टी टेन और एंड इलेक्ट्रोड जो डाया है, इलेक्ट्रोड का डाया जो आपका थ्री पॉइंट वन फाइव है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ तक रॉ मटेरियल हो गया क्लियर।
अब दोस्तों जानेंगे प्रोसीजर, यानी हमने क्या क्या जो है इसको बनाने के लिए क्या क्या किया। तो प्रोसीजर में लिखेंगे आप, take the two M S pieces of given dimension and clean the surface thoroughly rust. जो दोस्तों उसके हैं जो आपको पीस है उसको साफ़ करना है आपको और उसकी डायमेंशन जो है उसको अच्छी देनी है, ठीक है। तो इसमें यही बता रखा है, तो आप हिंदी में लिखना चाहते हैं हिंदी में लिख लीजिएगा, ठीक है। कि दो वर्क पीस लिया, पहले हमने उसकी सफाई करी, ठीक है दोस्तों, और उसके जो रस्ट और डस्ट हटाएं, तो ये लिख सकते हैं आप। आगे switch on the power supply, जो है हमने पावर सप्लाई यानी पावर सोर्स को उसको ऑन किया, और switch on the MCB of the power supply and welding machine. और दोस्तों जो एमसीबी है उसको भी ऑन किया हमने, और पावर सप्लाई भी ऑन किया, और वेल्डिंग मशीन भी हमने ऑन कर दिया, यानी सब चीज़ हमने ऑन कर दिया। उसके बाद क्या किया हमने, join the electrode lead to minus VE terminal, यानी negative terminal and work lead positive terminal, ठीक है। जो हमारा जो दोस्तों ये देख सकते हैं आप इलेक्ट्रोड लीड, उसको हमने तो माइनस टर्मिनल से जोड़ा और वर्क लीड को हमने पॉजिटिव टर्मिनल से जोड़ा है। तो दोस्तों आपको ये लाइन लिख लेनी है। उसके बाद जो भी आपने इलेक्ट्रोड को सिलेक्ट किया वो लिख लेंगे आप। तो सिलेक्ट द इलेक्ट्रोड थ्री डाया जो है three point one five M M होता है, ठीक है। दोस्तों कई तरह के डाया डाया यूज़ करते हैं, तो दोस्तों जो भी आप डाया यूज़ करें यहाँ पे आप डाया लिख लीजिएगा। आगे दोस्तों सेट द वेल्डिंग करंट और एम्पेरेज मिनिमम, जो मिनिमम एम्पेरेज है हमने पिछहत्तर पे सेट किया और मैक्सिमम जो हंड्रेड पे हमने सेट किया, ठीक है। तो जो भी आप एम्पेरेज सेट करेंगे तो उसको आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। आगे hold the electrode, choose the M S plate ten fifty ten M M and cutting the job, ठीक है। तो दोस्तों जो इलेक्ट्रोड हमने जो होल्ड द इलेक्ट्रोड पहले हमने किया, उसके बाद जो हमने पीस को चुना था, जो हमने पीस हमने लिया था, तो उसका साइज जो है काटेंगे, कितने साइज पे काटेंगे, हंड्रेड फिफ्टी और टेन एम की कटिंग करी हमने, ठीक है। उसके बाद preparation plate edge and filing, जो भी हमने प्लेट लिया उसको फाइल करके उसको जो किनारे हमने सही किया, ठीक है दोस्तों। Marking straight line on M S plate with scriber, जो स्ट्रेट लाइन दोस्तों देख सकते हैं आप, जब butt joint बनाएंगे हम तो दोस्तों ये जो है हमारा एक तरह का दोस्तों स्ट्रेट लाइन ही लगती है हमारी, ठीक है। या फिर दोस्तों ये टू एम एस प्लेट है तो स्ट्रेट लाइन ये वाली बीड लगेगी दोस्तों। स्ट्रेट लाइन बीड एक होता है जो हम सीधा लगाते हैं, ठीक है। और दोस्तों ये हमारे butt joint है, तो आप ऐसे लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है जो मैंने बताया आपको, ठीक है। तो कहाँ थे, थे दोस्तों हम, यहाँ थे हम straight line on M S plate with scriber. तो स्क्राइबर से आप चाहें तो यहाँ पे निशान लगा सकते हैं कि हमें इस पे ही वेल्डिंग करनी है, नहीं तो दोस्तों कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये लाइन दोस्तों आप लिख दीजिएगा, कहने का मतलब ये है। उसके बाद दोस्तों strike the arc Arc and set current suitably three dia three point one five, ठीक है। तो दोस्तों इलेक्ट्रोड का डाया तीन पंद्रह है, तो पहले हम उसकी जो करंट सेटिंग करेंगे इसके, यानी जो भी आप रोड लगाएं, जैसे कि तीन पॉइंट पंद्रह लगा रहे हैं या टू पॉइंट वन फाइव या जो भी लगा रहे हैं आप, उसको पहले दोस्तों आप जो है आर्क सेटिंग करेंगे, जो किसी प्लेट पे ऐसे चिंगारी लगा के कि दोस्तों वो रोड पिघल रही है नहीं पिघल रही इस करंट पे, ठीक है। तो इसमें दोस्तों कहने का मतलब ये था। आगे दोस्तों मेड, ये दोस्तों स्ट्रेट लाइन बीड लिखा है तो यहाँ पे आपको लिख देना है मेड butt joint, ठीक है, made butt joint on M S plate, ठीक है। तो जो भी आपने बनाया तो ये यहाँ पे हमने लिख दिया। इसके बाद दोस्तों लिखेंगे remove slag on the chipping, remove slag on the welding bead. दोस्तों पहले आपको वेल्डिंग बीड हटानी है, ठीक है। किससे हटाएंगे तो चिपिंग हैमर से हटाएंगे, ठीक है। तो जो वेल्डिंग बीड हो जाएगा उसको उसको हम हटाएंगे किससे, रिमूव करेंगे स्लैग को और चिपिंग हैमर से, ठीक है। इंस्पेक्शन एंड वेल्डिंग, जो दोस्तों इंस्पेक्शन एंड वेल्डिंग करेंगे, हमने पहले जो है स्लैग हटाया, उसके बाद देखा हमने कि अंदर जो वेल्डिंग बीड जो ज़्यादा है कि कम है, ठीक है। जो भी हम इसमें चेक करेंगे, जो भी हमारी वेल्डिंग बीड होगी उसके अंदर स्लैग हटाने के बाद दोस्तों आपको जो बीड है साफ साफ दिखाई देती है कि हमारी बीड अच्छी लगी है कि ख़राब लगी है। तो वो दोस्तों इंस्पेक्शन किया यानी चेक किया हमने, ठीक है। आगे दोस्तों once welding is over switch off, जब आपकी वेल्डिंग ख़त्म हो जाए तो स्विच ऑफ कर दें आप पावर सोर्स को, ठीक है। उसके बाद main supply the remove cable, जो सप्लाई है उसमें से केबल आप हटा दें, ठीक है दोस्तों। और cable from was taken earlier, ठीक है दोस्तों। सारे जो केबल वगैरह हैं, ये दोस्तों केबल लिखा है, टेबल नहीं है, केबल जो है सारे निकाल दे उसको और उसको अच्छे जहाँ से आपने लिया था वहाँ पे इसको रख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद inspect of the welding place for thirty minute, जो दोस्तों आपने जहाँ पे वेल्डिंग करी है उसको तीस मिनट तक जो है इसका निरीक्षण करें कि कहीं दोस्तों हमारे से आग वगैरह तो नहीं लग गई है, ठीक है। तो वेल्डिंग करने के बाद तीस मिनट का इंस्पेक्शन करें। इसमें लिखा दोस्तों आप पता ही होगा कितना आप इंस्पेक्शन करते होंगे, ठीक है। तो ये लिखा हुआ है, यह लाइन आप लिख दीजिएगा, लिख दीजिएगा टेन मिनट थर्टी मिनट जो भी आपको लिखना है, ठीक है। आगे चलते हैं दोस्तों दूसरे पेज पे। दोस्तों एक पेज पे आपका नहीं पूरा होता तो दूसरे पेज पे आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों सेफ्टी आपको लिखनी ज़रूरी है, तो सेफ्टी में हमें क्या लिखना है वो देख लीजिए आप। सेफ्टी में लिखेंगे आप ओबे पीपीपी पीपीई, तो personal protective protect equipments PPE का फुल फॉर्म होता है ये। उसके बाद सेकंड जो है वर्क एज पर इंस्ट्रक्शन, जो भी हम काम करेंगे इंस्ट्रक्शन के हिसाब से करेंगे, जो भी आपके इंस्ट्रक्टर बताए उसके हिसाब से करें काम। उसके बाद keep yourself a away from the fumes, जो उसमें से फ्यूम्स यानी धुआं और जो आर्क निकलता है उसको अपने आप अपने आप को लगने से बचाएं, ठीक है। चेक वेल्डिंग केबल, जो वेल्डिंग केबल है उसको चेक करें कि कहीं पे कट फट तो नहीं है, नहीं तो हमें शॉक वगैरह लग सकता है, ठीक है। वियर प्रॉपर क्लॉथिंग, हमें प्रॉपर जो है कपड़े पहनने चाहिए, जो भी हमें टीचर बताया कि आप एप्रन पहनना तो एप्रन पहनना चाहिए, ठीक है। Use hard screen while welding, जब भी हम वेल्डिंग करें तो दोस्तों स्क्रीन का यूज़ करें, हार्ड स्क्रीन का यूज़ करें ताकि हमारी आंखों को कोई प्रॉब्लम ना हो। सेफ्टी दोस्तों, check for electric spark by welder, ठीक है। तो जो वेल्डिंग करते समय जब भी आप वेल्डर चेक कर रहा तो स्पार्क को जो है ना देखें, ठीक है। तो ये इसमें कुछ इंस्ट्रक्शन थी सेफ्टी के बारे में। आगे दोस्तों मिनिमम करंट कितना आप रखते हैं, तो दोस्तों मिनिमम करंट निकालने के लिए जो 30 से हम इसको ढाई को 2.5 को, मतलब दोस्तों इलेक्ट्रोड के हिसाब से अगर आप इलेक्ट्रोड यहाँ पे 3.15 लिखते हैं तो यहाँ पे कुछ और होगा, यहाँ पे दोस्तों 40 करते हैं तो यहाँ तीन, हम दोस्तों टू फाइव टू पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करते हैं तो 75 एम्पियर। यानी दोस्तों जब आप 2.5 की इलेक्ट्रोड यूज़ करते हैं तो मिनिमम करंट जो है 75 एम्पियर इसमें हमने रखा, ठीक है। अगर आप थ्री, हमने दोस्तों तीन पॉइंट वन पंद्रह की करी है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे 2.5 लिखा है, थोड़ा मिस्टेक है यहाँ पे, ठीक है। तो मैक्सिमम करंट आपको इतना मतलब रख सकते हैं। और ये, ये जो सुटेबल करंट थी इसके 90 से 100 एम्पियर में, यानी हमने जो वेल्डिंग करी है सुटेबल करंट, यानी दोस्तों ये है सुटेबल करंट इसका, ठीक है दोस्तों। तो ये थी कुछ जानकारी आपको इसमें butt joint के बारे में, ठीक दोस्तों। तो कैसी लगी आपको video, video आपको पसंद आई तो लाइक शेयर subscribe करना ना भूलें, ठीक दोस्तों। मिलते हैं अगली वीडियो में, थैंक्स फॉर वॉचिंग।